हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हाल है? I hope सब अच्छे होंगे। आज आपके लिए लेकर आए हैं डबल सूट किस तरीके से कटिंग करते हैं बैक और सामने की। फ्रेंड्स, जो भी हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन रखें और वीडियो को लाइक करें। हमारे जो सूट की लंबाई है 42 है, हमने आधा इंच फालतू रखी है। चलिए लंबाई आपको दिखा देते हैं। इस तरीके से 42.5 इंच रख लेनी है। यहाँ पर रखेंगे 6.5 इंची पर हम चेस्ट का निशान, 14 इंची हो जाएगी हमारी कमर और 21 इंच हो जाएगी हमारी हिप। तो इस तरीके से हमें निशान लगा लेने। हमारे पास है नाप का सूट, किस तरीके से नाप लेकर हम सूट की कटिंग करते हैं। ये हमारा बॉर्डर हो चुका है, बाजू का हल्का सा बॉर्डर है। ये हमारा शेप जो है दोनों तरफ से आप देख लीजिए एक सी है और इस तरीके से हम दोनों को बिछा लेंगे, यानी कि डबल कटिंग कर लेंगे बैक की और सामने की एक साथ में। चलिए सबसे पहले नापेंगे हम चेस्ट। चेस्ट के हिसाब से हम रखेंगे बिल्कुल फिक्स, जितनी हमारी चेस्ट तैयार आएगी उसी हिसाब से हम तैयार नाप यहाँ पर रख लेंगे। तो हमारी जो चेस्ट 22.5 तैयार, हमारी यहाँ पर चेस्ट तैयार आ रही है। तो इस तरीके से हमें लिख भी लेना है और नाप भी रख लेना है। कमर का नाप लेंगे और कम से कम आधा इंच हम इसको बढ़ा लेंगे। किस तरीके से बढ़ाना है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हम जो रखेंगे 21 इंच यहाँ पर हमारी कमर तैयार आ जाएगी। हिप भी हम तैयार जो है उससे आधा इंच फालतू रखेंगे, तो 23 आ रही है हमारी, तो हम 23.5 यहाँ पर निशान लगा लेंगे और इस तरीके से हमें लिख लेना है जिससे कि बनाने में आसानी हो। इसके बाद दामन रखेंगे हम 24 इंच पर यहाँ पर हम निशान इस तरीके से लगा लेंगे और फीते से बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे। इस तरीके से हमें फीते से बिल्कुल सीधा निशान लगा लेना है। लगाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े का भी इसमें हम नीचे दामन का निशान यहाँ पर लगा लेंगे। देखिए हमारा निशान लगकर तैयार हो चुका है। ऊपर इस तरीके से सेक पट्टी से हम घुमाएंगे और हिप पे भी इसी तरीके से सेक पट्टी हम घुमाकर यहाँ पर लगा लेंगे। अब चलिए गला कितना तैयार रखना है और किस हिसाब से रखना है वो भी आपको दिखा देते हैं। सबसे पहले रखेंगे 2.75 इंच की ब्रोडिंग और यहाँ पर गला नापेंगे। गला हमारा जितना तैयार आ रहा उतना रखेंगे। 5.75 इंच का गला तैयार आ रहा है तो 6.5 इंच का आगे का आ रहा है और जो हमारा आ रहा है पीछे का 5 इंची गला पीछे का तैयार आ रहा है। 6.5 और 5.5 हमने लिख लिया है, 5.5 पीछे का हमारा तैयार आ रहा है। तो यहाँ पर नापेंगे कंधी, जितनी हमारी कंधी तैयार आ रही है उस हिसाब से यहाँ पर हम कंधी का निशान भी लगा लेंगे। हमारी कंधी आ रही है यहाँ पर 4 इंच की, 4 इंच की कंधी के हिसाब से हम यहाँ पर निशान इस तरीके से ही लगा लेंगे। यानी कि 3.75 इंच का हमारा जो है तीरा तैयार आ रहा है, तो 3.75 इंच पर हम 1 इंच पीछे को यहाँ से नीचे से हटा लेंगे। इस तरीके से आधा निशान लगा लेंगे। 2 सूत के करीब हम कंधे भी गिरा लेंगे। कंधे गिराने के बाद इसमें हम कटिंग करेंगे गोले में अच्छी तरीके से। इस तरीके से हम गोला यहाँ पर मुड्ढे की कर लेंगे। करने के बाद सबसे मेन चीज़ हमारा मुड्ढा कितना तैयार आ रहा है उस तरीके से हम यहाँ पर मुड्ढा नाप लेंगे।
9.75 इंच का हमारा यहाँ पर मुड्डा आ रहा है और तैयार जो आ रहा है हमारा यहाँ पर 9.5 इंच का तैयार आ रहा है। तो यानी कि हमारा जो मुड्ढा कटा हुआ है बिल्कुल फिक्स सही आ रहा है। तो अब इसकी हम आपको कटिंग कर कर दिखा देते हैं। सबसे पहले करेंगे सामने की कटिंग, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि बैक की एक साथ कटिंग किस तरीके से कटिंग करते हैं, यानी कि फिर हमारा डबल कटिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारी गोलाई है, गोलाई अच्छी तरीके से यहाँ पर हम कटिंग कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमारी गोलाई अच्छी तरीके से यहाँ पर कटिंग हो चुकी है। होने के बाद और इसके हम बैक की कम से कम आधा इंची छोड़कर ऊपर से कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ से हम गोलाई में हल्की सी राउंड में देकर शेप कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से हमें नीचे तक यहाँ तक कटिंग कर लेनी है। देखिए डबल हमारी कटिंग एक साथ हो जाएगी। इस तरीके से हमें कटिंग कर लेनी है बैक और सामने की। सबसे आसान तरीका है और जल्दी कटिंग हो जाती है। ध्यान रखना है कि एक साथ नहीं कटिंग करने हैं, पहले सामने फिर बैक। नीचे से हमारा बॉर्डर कटिंग हो चुका है, ऊपर हमने निशान यहाँ पर लगा लिए, साइड से भी अच्छी तरीके से यहाँ पर निशान हमने लगा लिए। अब बाजू कटिंग किस तरीके से करनी है चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छी तरीके से। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो समझ में ना आए एक दो बार और देख लीजिए कि जिससे वीडियो आपकी समझ में आ जाएगी। यहाँ पर हमारा कपड़े का कटिंग था, इसको हमने अलग कर लिया है और यहाँ पर ये निशान आ रहा है, इसको भी अलग कर लेते हैं। पहले हम नापेंगे बाजू। बाजू आ रही है हमारी 20.5 इंच तैयार। तो हम यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे हमारी 20.5 इंच तैयार यहाँ पर बाजू आ रही है या नहीं। 11 इंच की हमारी आगे से मोहरी है। यहाँ पर हम 3 इंच का मुड्ढा गिराएंगे। मुड्ढा गिराने के बाद हम यहाँ पर 9.5 इंच का मुड्ढा तैयार रख लेंगे। अब इस तरीके से हम फोल्ड कर कर बाजू को यहाँ पर निशान अच्छी तरीके से लगा लेते हैं। हमारी बाजू है 20.5, तो 21 इंच की बाजू यहाँ पर हम कटिंग कर लेते हैं। इसको हम और फोल्ड कर लेंगे, नीचे से अच्छी तरीके से कटिंग कर लेंगे, ऊपर कर कर कटिंग करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से हमें निशान यहाँ पर लगा लेना है। चलिए निशान हमारा यहाँ पर लगकर तैयार हो चुका है। फिटे से इस तरीके से हम यहाँ पर निशान खींच लेंगे और कम से कम 1 इंची कपड़ा यहाँ पर छोड़कर हम कटिंग कर लेंगे। मोहरी रखेंगे 11 इंच, यहाँ पर इस तरीके से 11 इंच का निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर 21 इंच हमारी ये तैयार आ रही है। तो यहाँ पर निशान बिल्कुल फिक्स हमारा तैयार हो चुका है। आधा इंच हमारे दबाव में चली जाएंगी। तो इस तरीके से फुल सेक पट्टी लगा लेंगे, गोले कर लेंगे फ्रेंड्स इस तरीके से। देखिए कितना आसान तरीका आपको बाजू कटिंग करने का बताया मैंने, सबसे आसान तरीका बताया। अगर कढ़ाई वाले में ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस तरीके से कटिंग करना सीख सकते हैं, क्योंकि कढ़ाई वाले में बहुत प्रॉब्लम आती है। सबसे मेन चीज़ आती है कि सूट को कटिंग करने में, कढ़ाई को कटिंग करने में उसमें प्रॉब्लम आती है। देखिए अब ये हमारा अलग अलग हो चुके हैं। तो आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसकी गहराई कर लेते हैं फ्रेंड्स अच्छी तरीके से, इस तरीके से हमें इसकी गहराई कर लेनी है। चलिए अब आपको दिखा देते हैं गहराई किस तरीके से हमारी तैयार हो चुकी है।